नमस्ते वेबमास्टर्स हमारी इस वीडियो शंकला में आप सभी का स्वागत है चलिए देखते हैं हमारा आज का सवाल क्या है धर्मेंज हमसे पूछ रहे हैं मैंने हाल ही में एक नया ब्लॉग बनाया है कौन सा कंटेंट मुझे अधिक ट्राफिक दिलाएगा हिंदी या हिं इंग्लिश क्या गूगल हिंदी और हिंग्लिश को एक समान मानता है तो दर्मेंजी सबसे पहले तो आपके नए ब्लॉग पर बहुत बहुत बचाई काफी अच्छा सवाल पूछा है आपने और उसके लिए धन्यवार तो यह समझे कि ट्राफिक और कुछ नहीं बलकि आप पूरा करता है और उनकी भाषा में है तो इसमें कोई संदे नहीं है कि इस तरह का कंटेंट आपके ब्लॉग पर ट्राफिक लाएगा कंटेंट के लिए गूगल के दिशाने देश हमेशा ही ये रहे हैं कि यूजर्स के लिए लिखें और ये भाषा के लिए भी समान रूप से मानने हैं तो यदि आपके users English में content की तलाश कर रहे हैं, तो बेजिजक आप उस भाषा में अपना content बनाएं। अगर उसी जगह आपके users Hindi में अपने content को पसंद करते हैं, तो आपको Hindi में लिखना होगा। Google को इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आप किस भाषा में content बनाते हैं। जहां तक भाषा समझने का सवाल है, तो English और Hindi को दो अलग-अलग भाषाओं के रूप में माना जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि English अंग्रेजी वर्ण माला का उपयोग करते हुए लिखी जाती है, जबकि Hindi लिखने के लिए देवनागरी लिपी का उपयोग होता है। यहां पर दिशा निर्देश केवल एक है, जिसका आपको अनुसरण करना होगा, वो यह कि एक पेज पर एक ही भाषा में लिखने का प्रयास करें। एक पेज पर एक से अधिक भाषा का मिशन आपके यूजर्स को परशान कर सकता है, और इससे यूजर अनुभव प्रभावित होता है। मुझे उमीद है कि आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। हम नीचे डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक शेयर कर रहे हैं और अगर आपके पास आगे कोई और प्रश्न हों तो आप हमारी इंडिया जी प्रेस कम्यूनिटी या हमारी वेब मांस्तर हिंदी प्रोडक्ट फोरम पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। ऐसे और वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसा ही एक और वीडियो हम जल्दी आपके लिए लेकर आएंगे तब तक के लिए नमस्कार।